अब इन खाली पनी का क्या करें? चलो उसे पानी में फेक देते हैं? हाँ दोस्तों, ये सही रहेगा हमें ऐसे कोड़े को नदी में नहीं फेकना चाहिए था अरे, ये किसकी आवाज है? तोने, कोई दिखाई तो दे नहीं रहा हमारे सामने तो सिर्फ एक नदी है बिल्कुल सही, मैं इस नदी का पानी बोल रही हूँ, मुझे बचाओ बच्चो नदी का पानी? तुम बोल भी सकती हो? हाँ, और तुमारे कपड़े इतने गंदे क्यों है? सब लोग आते जाते मेरे पानी में कूडा फेकते हैं और पानी को गंदा करते हैं जिसकी वज़ा से मेरे पानी में रहने वाले जीवों को भी बहुत नुकसान होता है आपके पानी में भी जीव रहते हैं? हाँ, ये देखो, अभी अभी आप बच्चों ने भी ये प्लास्टिक की पनी मेरे पानी में डाली अब यदि ये मचलियों के गले में अटग गई तो इन्हें सांस लेने में दिक्कत होगी और वो बिमार हो जाएंगी मचलिया प्लास्टिक खाती हैं? प्लास्टिक को ना ही मचलिया खा सकती हैं, ना ही कोई और जीव अब देखो, ये फैक्टरी का गंदा कूडा सब ऐसा ही पड़ा है ये नादान और ना समझ मचलियां अंजाने में इस गंदे कूडे को खा लेती हैं और फिर बिमार पड़ जाती हैं, और फिर उनका बचना मुश्किल हो जाता है हम समझ गए नदी, ये पानी सिर्फ मचलियों के लिए नहीं, हमारी सेयत के लिए भी अच्छा नहीं है नदी, अब आप किती सुन्दर लग रहे हो हाँ, सच में शुक्रिया बच्चो, मुझे फिर से पहले जैसा बनाने के लिए हम वादा करते हैं, हम आगे से किसी भी नदी तालाब और किसी भी तरह के साफ पानी को गंदा नहीं करेंगे कूडे को हमेशा कूडे दान में ही डालेंगे और सभी को साफ रखने के लिए भी कहेंगे वादा पक्का वादा दोस्तो, पानी को साफ रखने के जितनी जिम्मेदारी है हमारी, उतनी आपकी भी है तो याद है न दोस्तो, पानी को साफ रखने के लिए आपको क्या करना है? पानी में ना तो खुद कूडा फेक ना है और ना ही दूसरे को डालने देना है जब होगा पानी स्वच तब ही रहेंगे हम स्वास्त बाई बाई दोस्तों अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे